अलॉटमेंट में भ्रष्टाचार था, अथॉरिटीज़ में भ्रष्टाचार था, पुलिस में भ्रष्टाचार था, जो पिछली सरकार में किए गए थे और जिनका गलत रिक्रूटमेंट था, पैसे लेकर रिक्रूटमेंट किया गया था।
लोगों को लग रहा है कि योगी जी सिर्फ मुस्लिम की संपत्ति पर ही बुलडोजर चलाते हैं, मुस्लिमों को ही घेरते हैं। लोकसभा का ठिकरा फिर भी योगी जी पे फोड़ा जा रहा है, लेकिन अयोध्या भगवान श्री राम का मंदिर जहां बना है वहां भी भ्रष्टाचार हुआ है, उस पर आप क्या कहेंगे?
विपक्ष का काम है ऊधम मचाना, शोर मचाना। आजकल सोशल मीडिया है।
बंगाल में इतनी बड़ी दरिंदगी हुई, आज अखिलेश यादव, राहुल गांधी, आज सब चुप है, आज कोई इस्तीफे की मांग नहीं कर रहा। इतनी गंदी राजनीति।
अभी योगी जी की उत्तर प्रदेश में बहुत ज़रूरत है। अभी उत्तर प्रदेश में भी बहुत सारे काम योगी जी के नेतृत्व में किए जाने हैं, तो
NMF news हर रोज सर्वे करवा रहा है, प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री कौन, दो हज़ार उनतीस तक प्रधानमंत्री कौन, लोग तो कह रहे प्रधानमंत्री योगी ही चाहिए। तो क्या उनके भगवा चोले से दिक्कत है अखिलेश यादव को?
होगी, हो सकता है, तभी तो वो ऐसा बोल रहे हैं।
कि अपनी आजादी को हम हरगिज मिटा नहीं सकते, सर कटा सकते हैं लेकिन सर झुका नहीं सकते। ऐसी ही शख्सियत जिसने अच्छे अच्छों को नेस्तनाबूद कर दिया, कभी सर ना झुकाने वाले मुख्यमंत्री yogi adityanath के सबसे खास और भ्रष्टाचार पर अच्छे अच्छों की लगाम लगाने वाले, कमर कसने वाले CAPTEN VIKAS GUPTA हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है। सर बहुत बहुत स्वागत है आपका NMF news पर।
नमस्कार, धन्यवाद, धन्यवाद बागीशा जी।
सर जितना मैंने आपको पढ़ा है, जितना मैंने आपको देखा है, शुरुआत आप ही से करूंगी। पूर्व सैनिक आप रहे हैं, वही खून है आपका सैनिकों वाला और वही रहेगा, क्योंकि जिस तरह से भ्रष्टाचारियों की आपने लगाम लगाई है, उनकी टांगे तोड़ी है, मुझे लगता है पूरे देश भर में एक बड़ा मैसेज दिया है और योगी जी के इसीलिए खास बने हैं आप।
देखिए, ऐसा है कि मैं नोएडा में बहुत लंबे समय से मैं रह रहा हूँ यहाँ पर, और यहीं से रहकर मैं अपना सामाजिक और राजनीतिक जीवन की शुरुआत करी। शुरुआत में जब सरकारें थीं, दूसरी सरकारें थीं, गैर भाजपाई सरकारें थीं, तो उसमें बहुत बड़ा भ्रष्टाचार हुआ करता था और पूरे उत्तर प्रदेश में जो भ्रष्टाचार का सबसे बड़ा केंद्र वो नोएडा ही हुआ करता था, क्योंकि जितने भी नेता, जितने भी मुख्यमंत्री होते थे, वो सारे के सारे ये नोएडा पर फोकस रखते थे और अपने मनपसंद अधिकारियों के माध्यम से यहाँ पर भ्रष्टाचार होता था। बागीशा जी, शुरुआत में जब मैं यहाँ था तो मुझे भ्रष्टाचार और भ्रष्टाचार से आम जी जनजीवन इतना बड़ा प्रभावित था यहाँ नोएडा में कि छोटी-छोटी चीज़ों पर भी भ्रष्टाचार था, अलॉटमेंट में भ्रष्टाचार था, अथॉरिटीज़ में भ्रष्टाचार था, पुलिस में भ्रष्टाचार था। तो उस समय चूँकि मैं अपना सामाजिक और रूप से मैं अपने आप को सक्रिय मैं कर रहा था, तो मैंने उस दौरान मैंने काफ़ी सारे विषय उठाए। यादव सिंह वाला स्कैम था, डीएनडी इतना बड़ा स्कैम था, डीएनडी से करोड़ों लोग रोज़ गुजरते थे वहाँ से और लोग पैसे देते थे और बगैर किसी बात के पैसे, एक कंपनी थी Noida toll bridge company limited, किसी ने भी उस टोल ब्रिज कंपनी के खिलाफ आंदोलन करने की या उसके खिलाफ आवाज़ उठाने की जहमत नहीं उठाई। जब मुझे पता चला तो मैंने Noida toll bridge company limited का के पीछे की कहानी पूरी देखी। मैंने देखा कि कुछ अधिकारियों ने, नोएडा के अधिकारी, भूतपूर्व अधिकारियों ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और उत्तर प्रदेश सरकार के अधिकारियों ने रिटायरमेंट होने के बाद कंपनी बनाई और नोएडा अथॉरिटी से एक ऐसा एक तरफा कॉन्ट्रैक्ट कर लिया और टोल बना दिया और टोल का काम सिर्फ पैसा कलेक्ट करना और लूटना जनता को। और उस समय जब ये बंद हुआ 2017 में सितंबर में, तो उस समय एक दफ़े जाने के और एक दफ़े आने के अट्ठाईस रुपये जाना, अट्ठाईस रुपये आना लगता था। अगर आप दस दफ़े दिन में से गुजरते थे डी एन डी से, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना पैसा लोगों की जेब से जाता था। खैर, यहाँ पर मैंने उस विषय को उठाया, मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करी, मैंने जागरूकता फैलाई, मैंने लखनऊ में भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करी और उसमें एक जन आंदोलन, जन समर्थन भी मुझे मिला। और उसके बाद इलाहाबाद उच्च न्यायालय में हम यहाँ पर फोनरमा ने एक अपील दाखिल करी, तो जो उसके वकील थे, अब तो रहे नहीं, रंजीत सक्सेना जी, उनके माध्यम से हम लोगों ने एक बहुत ऐसी विजय को प्राप्त किया जो लगभग लगभग असंभव विजय थी।
सर, आप जिस क्षेत्र में रहे हैं, दुश्मन देशों से आपने सामना किया है, फिर पॉलिटिक्स में कैसे, राजनीति में ऐसे ऐसे भ्रष्टाचारियों को, ऐसे जो छुप छुप कर भ्रष्टाचार कर रहे हैं, अपराध यहाँ पर बढ़ रहे हैं, फिर ये आपने कैसे कॉम्प्रोमाइज़ किया?
जी। जी। देखिए, राजनीतिक क्षेत्र एक अच्छा क्षेत्र है और अच्छे लोगों के लिए यहाँ पर हमेशा स्कोप बना रहता है। लोगों के दिमाग में बड़ी वागीशा जी भ्रांतियाँ हैं कि राजनीति में ख़राब लोग आते हैं, राजनीति ख़राब लोगों के लिए। ऐसा नहीं है। मैंने भी राजनीति करी है, मैंने चुनाव भी लड़ा है और और मैंने अपार जन समर्थन भी पाया है और ईमानदारी से रह के मैंने राजनीति करने का प्रयास किया। आज मुझे काफ़ी वर्ष हो गए हैं, लगभग लगभग आज मान के चलिए आप 2008 से आज मुझे 16 वर्ष हो गए हैं। मैंने भी साफ़ सुथरे ढंग से राजनीति करी, मुझे कहीं भी कोई दिक्कत नहीं हुई। मैं भी आज उत्तर प्रदेश में कृषि अनुसंधान परिषद का अध्यक्ष हूँ। मैं पिछली सरकार में भी था, इस सरकार में भी हूँ और अच्छा रह के, ईमानदार रह के, जनता की सेवा कर कर, राजनीतिक रूप से जो विचारधारा के साथ जुड़कर मैंने राजनीति कर, करता हूँ तो मुझे उसमें खुशी भी होती है और मुझे काफ़ी सम्मान भी राजनीति से मिला है।
सर, इसमें दो पहलू है। पहले पहली बात तो ये कि सौ प्रतिशत में से मुझे लगता है सत्तर प्रतिशत नेता अब ईमानदार नहीं रहे।
देखिए
भ्रष्टाचार के खिलाफ तो आपने मुहिम छेड़ी और भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार तो भर भर कर हो रहा है।
देखिए मैं आपको बताऊँ, मैं जहाँ भी आप रहते हैं, आप अगर अपने आस पड़ोस की चीज़ों को अच्छा करते हैं और देखिए charity begins from the self, अगर आप शुरुआत अपने से ही करते हैं, अपने आप को साफ़ सुथरा रखते हैं, तो फिर आपको अपना कार्य करने में बड़ी आसानी होती है। मैं आपको बताऊं, जब मैं योगी जी ने मुझे 2019 में जब मुझे उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद का अध्यक्ष बनाया था, तो जब मैंने वहाँ जाके ज्वाइन किया तो वहाँ पर करीब 25 लोग ऐसे रिक्रूटमेंट किए गए थे साइंटिस्ट जो पिछली सरकार में किए गए थे और जिनका गलत रिक्रूटमेंट था, पैसे लेकर रिक्रूटमेंट किया गया था। तो जब मैं वहाँ संस्थान में पहुँचा तो मुझे लगा कि 25 लोगों को जिनको लाखों रुपए की सैलरी मिलती है ये, और जो कि जिनकी क्वालिफिकेशन भी नहीं है फिर भी इनको रिक्रूटमेंट कर दिया गया, सरकारी नौकरी पाकर वो अपने कर रहे थे। तो मैंने निश्चय किया कि इन लोगों को सबसे पहले हटाया जाए। तो लोगों ने मुझे कहा कि नहीं, इनको आप नहीं हटाइए, अगर आप इनको हटाएंगे तो ये लोग कोर्ट में चले जाएंगे, ये आपके साथ जिंदाबाद कर देंगे और मुर्दाबाद करेंगे और कोर्ट से एक बार ये लोग स्टे ले आएंगे तो फिर वापस आ जाएंगे। मैंने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं है। अगर हम लोग ढंग से फुल प्रूफ केस करके अगर हम लोग इनको नौकरी से निकालते हैं तो इन लोगों के पास जा सकते हैं, जाएं कोर्ट में, कोर्ट में भी हम उसको परस्यू करेंगे। मैं वागीशा जी आपको बताऊंगा, मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि मैंने वो निर्णय लिया था। वो निर्णय इतना अच्छा रहा कि वो लोग जिन लोगों को मैंने नौकरी से बाहर निकाला था अपने अध्यक्ष के कार्यकाल में, आज तक उनको इलाहाबाद हाई कोर्ट ने आज तक उनको रिलीफ नहीं दी है। तो देखिए, आप अगर भ्रष्टाचार के अच्छे लोग के लिए स्पेस बनाते हो, बुरे लोगों को आप बाहर करने का रास्ता दिखाते हैं, अगर आप में दृढ़ निश्चय है तो जरूर आपको सफलता मिलती है।
क्या बात। लेकिन सर योगी जी वो तो एक संत है ना, वो एक साधु है, वो देश के लिए और मुझे लगता है हिंदुओं के लिए काम कर रहे हैं।
जी। जी।
हम देख रहे हैं वो जिस मठ से निकले हुए हैं, जब जब भी अत्याचार होता है वो बोलते हैं।
जी। हम्म।
लेकिन लोगों को लग रहा है कि योगी जी सिर्फ मुस्लिमों पर ही बुलडोज, मुस्लिम की संपत्ति पर ही बुलडोज़र चलाते हैं, मुस्लिमों को ही घेरते हैं, अतीक जैसे लोगों को ही मारते हैं, हिंदुओं के लिए कभी कुछ नहीं बोलते।
नहीं, ऐसा नहीं है। ये जो मीडिया में और सोशल मीडिया पे जो भ्रांति फैलाई गई है, ये गलत भ्रांति फैलाई गई है। बहुत सारे ऐसे अप नहीं, देखिए, विपक्ष का काम तो बोलना है, विपक्ष का काम तो बोलना है, विपक्ष तो बोलेगा ही, वो तो चाहेगा कि कि सरकार की कमियों को निकाला जाए।
विपक्ष भी बोलता है, अखिलेश यादव, राहुल गांधी तो खुलकर बोलते हैं।
लेकिन योगी जी ने माफियाओं के खिलाफ, एक धर्म विशेष के और जाति विशेष के माफियाओं के खिलाफ नहीं, सभी धर्म और सभी जातियों के माफियाओं के खिलाफ उन्होंने अभियान चलाया। आज आप कहती हैं कि कि एक, एक जाति विशेष या धर्म विशेष के खिलाफ योगी ने अभियान चलाया, तो मैं आपको कई सारे ऐसे हिंदू अपराधियों के बारे में भी बता सकता हूं जिनके खिलाफ योगी जी ने ने कड़ी कार्रवाई करी और बहुत सारे माफिया आज जेल में भी हैं। देखिए, विकास उत्तर प्रदेश में काफ़ी विकास की दृष्टि से काफ़ी पिछड़ा हुआ था। जब से योगी जी ने कमान संभाली है तो आज सबसे ज़्यादा हाईवेज़ पूरे देश में उत्तर प्रदेश में बन रहे हैं। एयरपोर्ट आज आप देखिए, इंटरनेशनल एयरपोर्ट जेवर में भी बन के तैयार हो रहा है, मेरे ख्याल से इस साल के अंत तक वहाँ पर इंटरनेशनल फ्लाइट्स चालू हो जाएंगी। जिस तरीके से भ्रष्टाचार पर उन्होंने लगाम लगाई है, अभी आपने देखा होगा कल ही पुलिस का रिक्रूटमेंट हुआ है जिसमें 48 लाख अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी है और बिल्कुल साफ़ सुथरी परीक्षा हुई है। इससे पहले कभी भी पुलिस की भर्ती परीक्षा पिछली सरकारों में हुई, कभी भी साफ़ सुथरी परीक्षा नहीं हुई। कहीं ना कहीं वो भ्रष्टाचार के आरोप में वो परीक्षाएं विवादित रहीं। योगी जी के सरकार में जितने भी रिक्रूटमेंट के टेस्ट हुए हैं सभी बिल्कुल पारदर्शिता तरीके से साफ सुथरे ढंग से हुए हैं। ये योगी जी का दृढ़ निश्चय रहा है।
क्या ये क्या ये सच है कि विपक्ष के अलावा कुछ सत्ता पक्ष के भी ऐसे लोग हैं जो योगी जी को ज-, ज-, अ, योगी जी को हटाना चाहते हैं, उनके पेट में दर्द हो रहा है कि आखिर देश नहीं बल्कि विदेशों में भी योगी का नाम।
देखिए क्या है कि योगी,
आज लोग मांग कर रहे हैं कि we want योगी, क्योंकि जो बांग्लादेश में हालात हो रहे हैं वो भारत में ना हो जाए।
देखिए योगी जी एक, एक योगी जी वागीशा जी बड़े दृढ़ निश्चयी तपस्वी व्यक्ति हैं और जो एक बार निश्चय कर लेते हैं उसको वो पूरा करते हैं। उन्होंने एक बार निश्चय कर लिया कि उस उत्तर प्रदेश में कानून और व्यवस्था की स्थिति को लाके ठीक करना है। अब मैं आपकी नोएडा की बात कर रहा हूँ, आप तो गाज़ियाबाद रहती है, मैं नोएडा रहता हूँ। मैं आपको बता दूंगा कि कमिश्नरेट सिस्टम, इससे पहले यहाँ एसएसपी हुआ करते थे, मात्र एक या दो अफसर हुआ करते थे, आईपीएस अफसर। आज नोएडा और गाज़ियाबाद जैसे महानगरीय व्यवस्था में कमिश्नरेट सिस्टम लेके आए हैं, जहाँ बारह बारह तेरह तेरह आईपीएस ऑफिसर्स हैं जो कानून और व्यवस्था की सारा पूरे संभाल रहे हैं, और दो तीन महिला आईपीएस ऑफिसर्स भी हरी हर एक कमिश्नरेट में हैं। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि योगी जी के दृढ़ निश्चय को कि वो कानून व्यवस्था और महिलाओं के प्रति अब बढ़ते हुए अपराधों को काबू में रखने के लिए जितना योगी जी ने काम किया है वो वास्तव में किसी और व्यक्ति ने काम नहीं किया। आज लगभग पाँच महानगरों में कमिश्नरेट सिस्टम है और दो महानगरों में और कमिश्नरेट सिस्टम लागू होने जा रही है। रही बात योगी जी के निजी रूप से, मैंने उनको देखा है कि वो तपस्वी व्यक्ति हैं। वो सुबह से लेकर शाम तक आ, सरकार, उत्तर प्रदेश सरकार और राष्ट्र की सेवा में निरंतर।
राष्ट्र की सेवा में लगे रहते, लेकिन आप मानते हैं योगी जी को हटाने के लिए पूरी साजिश हो रही है?
अब देखिए साजिशें तो चलती रहती हैं। देखिए साजिशें तो एक सरकार का और राजनीतिक क्षेत्र का अंग है, लेकिन जो भी व्यक्ति राजनीतिक क्षेत्र में वागीशा जी जनता के बीच में अपनी जगह बना लेता है, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जिसने भी जनता के बीच में जगह बना ली उसको हटाना असंभव है।
विपक्ष लगातार बोल रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह को ही मुख्यमंत्री yogi adityanath अब भा नहीं रहे हैं, क्योंकि पॉपुलैरिटी बढ़ रही है। और एक तरफ ये भी कह रहे हैं कि योगी जी हार का सदमा झेल नहीं पा रहे हैं, यूपी में जो हालात हुए हैं, अयोध्या में जो हाल हुए हैं, इसीलिए वो अपने बयान बदल रहे हैं, इसीलिए उनकी जो बयान की हवा है वो अलग-अलग बदल रही है।
देखिए योगी जी के नेतृत्व में हम लोगों ने, योगी जी ने मार्च 2017 में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में उन्होंने शपथ ली थी। वागीशा जी, हम लोगों ने माननीय योगी जी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश का 2019 का चुनाव जीता, जिस समय सपा और बसपा का गठबंधन था, उसके बावजूद भी हम लोगों ने तिरसठ सीटें उत्तर प्रदेश में जीती। और उस वही वजह थी कि जब केंद्र में 303 सीटों के साथ पूर्ण बहुमत की सरकार नरेंद्र मोदी जी की 2019 में बनी थी, उसमें उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा योगदान था। योगी जी के नेतृत्व में हम लोगों ने 2002 का भी चुनाव जीता और दो तिहाई बहुमत से 2022 का भी चुनाव उत्तर प्रदेश विधानसभा का जीता और दो तिहाई बहुमत के साथ जीता। ये एक योगी जी की पॉपुलैरिटी थी और योगी जी में जनता का एक बड़ा विश्वास था, इसी वजह से जनता ने योगी जी को वोट दिया। आज भी किसी भी मुख्यमंत्री के अगर आप सर्वे करवाएंगे तो आज सभी मुख्यमंत्रियों में आपको योगी जी नंबर वन दिखाई।
हाँ, सर्वे रिपोर्ट में वो टॉप वन है, लेकिन लोकसभा का ठिकरा फिर भी योगी जी पे फोड़ा जा रहा है।
नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, भारतीय जनता पार्टी एक सामूहिक नेतृत्व वाली पार्टी है और यहाँ पर सामूहिक ही निर्णय लिए जाते हैं और सामूहिक जीत भी सभी लोग श्रेय लेते हैं और हार की भी जिम्मेवारी सभी लोग लेते हैं।
ऐसा नहीं है कि उत्तर प्रदेश में बहुत खराब प्रदर्शन रहा हो, कुछ प्रतिशत और और कुछ बाद के कुछ फेजेस में जनता के बीच में विपक्ष बरगलाने में सफल रहा, कुछ अनुसूचित वर्ग में, कुछ पिछड़े वर्गों के बीच में रहा, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा हमारा आधार बेस हिला, लेकिन फिर भी तैंतालीस प्रतिशत वोट उत्तर प्रदेश की जनता ने अभी हाल के लोकसभा।
लेकिन सर यहाँ दो दो पहलू दिख रहे हैं ना, विधानसभा में योगी जी का पूरा फुल फॉर्म, योगी जी की पावर, योगी जी का जो अंदाज, योगी जी को लोगों ने पसंद किया। लोकसभा में ऐसा क्या होगा कि लोग योगी जी का चेहरा काम नहीं आया?
नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, लोकसभा में कुछ कमियां रही हम लोगों के तरफ से, कैंपेन को उस तरीके से जिस तरीके से विपक्ष बरगलाने में सफल रहा उसको हम उस प्रभावी तरीके से हम उसको नहीं कर पाए। जैसे कि संविधान बदलने वाला विषय था, अचानक विपक्ष झूठ के साथ आ गया, हम उसको नहीं काउंटर कर पाए, या अपने जो भी हम लोगों के जो समर्थक वर्ग था उसमें हम अपनी बात को नहीं कह पाए, उससे उनके बीच में भ्रांतियाँ फैली और उसके उनके बीच में भारतीय जनता पार्टी के प्रति थोड़ा सा उनको प्रभावित किया गया। लेकिन अब ऐसा नहीं है, धीमे धीमे मोदी जी पुनः प्रधानमंत्री बने हुए हैं और जितनी भ्रांतियां हैं वो धीमे धीमे दूर हो रही हैं। फिर भी बागीशा जी, उत्तर प्रदेश के 2024 में लोकसभा का चुनाव हुआ था, सबसे ज़्यादा मत प्रतिशत हम ही लोगों को मिला, तैंतालीस प्रतिशत वोट मिले हैं हम लोग।
आप बात कर रहे हैं संविधान की, तो विपक्ष को फिर दूसरे राज्यों में संविधान क्यों काम नहीं आया? हालात सर जो एनडीए की अभी हैं, हम ये तो कह सकते हैं कि मोदी जी की पॉपुलैरिटी जो थी वो तो कम हुई है।
नहीं, देखिए क्या होता है कि एंटी इनकम्बेंसी होती है। क्या होता है कि धीमे धीमे वोटर की भी फटीग हो जाती है। दो बार लगातार नरेंद्र मोदी जी पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई, तीसरी दफे बनाना भी अपने आप में एक ऐतिहासिक है। जब पंडित जवाहरलाल नेहरू के बाद बागीशा जी, सिर्फ मोदी जी एक ऐसे इकलौते प्रधानमंत्री है जिन्होंने लगातार तीन चुनाव उनके नेतृत्व में लड़ा गया और जीता गया। हो जाता है धीमे धीमे वोटर फटीग हो जाती है, बहुत सारे लोगों तक हम लोगों की स्कीम नहीं पहुंच पाती हैं, लाभार्थी योजनाएं नहीं पहुंच पाती हैं, या किसी को आ, किसी नेता को अपनी तरफ से बहुत सारी शिकायतें हो जाती हैं, ये सब चीज़ें हो जाती हैं। लेकिन सरकार, आप निश्चित रहिए, सरकार अभी केंद्र में भी बहुमत की सरकार है और प्रदेश में तो खैर चल ही रही है।
आपने खूब भगवान श्री राम का नाम लिया, भगवान श्री राम के नाम से मंदिर बना अयोध्या में, हम भाग्यशाली, हम ऐसी जनरेशन है कि हमारे सामने भगवान श्री राम का मंदिर बना, लेकिन सर अयोध्या भी हार गया।
देखिए क्या होता है, मैं बताऊं, ये जनतंत्र है, लोकतंत्र है और बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। अगर हम हार जीत का एनालिसिस करें तो हम ये नहीं सीधा कह सकते हैं, हार जीत एक लोकतंत्र का एक अंग होता है जिसमें जीत भी होती है और हार भी होती है। इससे पहले बड़े-बड़े नेता भी हारे हैं। मैंने देखा है कि प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी भी खुद चुनाव अपना रायबरेली का उन्नीस सौ सतहत्तर का हार गई थी। तो होता रहता है, कुछ कमियां रही होंगी हम लोगों के कैंपेन में अयोध्या में, या जो विषय विपक्ष के वहाँ के जो प्रत्याशी हैं या विपक्षी दलों ने उठाया वो हो सकता है ज़्यादा प्रभावी ढंग से उठा लिया और हम लोग उसका काउंटर ना कर पाए हों। और कभी-कभी वागीशा जी जातिगत समीकरण भी ऐसे हो जाते हैं कि जिनको जाति आज के समय की एक बड़ी सच्चाई है जिसको हम और आप नहीं नकार सकते हैं। तो हो सकता है कभी-कभी जाति समीकरण भी ऐसे बैठ जाते हैं कि जिसमें वोट डिवीज़न हो जाता है या हमारे विरोधी लोगों का वोट एक जगह पड़ जाता है, तो ये रहा होगा। लेकिन निश्चित रहिए पिछले
तो संघ, संघ का तालमेल नहीं बैठ पाया, ये विपक्ष कह रहा है, और नड्डा जी ने बयान भी दिया था कि अब संघ की हमें ज़रूरत नहीं। तो क्या लगता है अभी जो उपचुनाव होने हैं, समाजवादी पार्टी अयोध्या में भी है और फिर से जीत का दावा किया जाए,
देखिए, मैं आपको निश्चित रूप से वागीशा जी बता देना चाहता हूं कि अब की बार ये दस उपचुनाव होने जा रहे हैं। कभी भी जब भी चुनाव आयोग उनको की घोषणा करेगा, दसों की दसों सीटें अब की बार भारतीय जनता पार्टी की।
क्या आप श्योरिटी देते हैं?
हाँ बिल्कुल,
आपको योगी जी पे भरोसा है?
बिल्कुल भरोसा है। हम उनके नेतृत्व में काम कर रहे हैं और उनके लीडरशिप पे हम लोगों को हंड्रेड परसेंट विश्वास है।
आपने भ्रष्टाचार की मुहिम छेड़ी थी सर, लेकिन अयोध्या भगवान श्री राम का मंदिर जहां बना है वहां भी भ्रष्टाचार हुआ है, उस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, उसके लिए योगी जी ने आदेश दे दी है जांच के, और आपको पता है कि योगी जी जब भी जांच के आदेश देते हैं तो उसमें निष्पक्षता से जांच होती है, और अगर कोई कमी निकली जाती है या कॉन्ट्रैक्टर की तरफ से या अधिकारियों की तरफ से, उनके खिलाफ निश्चित रूप से कार्रवाई होगी।
देखिए, नो डाउट मुख्यमंत्री yogi adityanath ने जो काम किया है उसकी देश नहीं विदेशों में चर्चा है। सर्वे पर टॉप वन पर योगी जी है सभी मुख्यमंत्रियों की हम देखा जाए भ्रष्टाचार के मामले में, लव जिहाद हो, लैंड जिहाद हो, या फिर अवैध संपत्ति का मामला हो, या फिर अपराधियों के लिए हो। लेकिन सर शर्म आती है मुझे उन लोगों पर, भगवान श्री राम की धरती पर एक बेटी के साथ दरिंदगी होती है और वो बात करते हैं डीएनए टेस्ट की। क्या योगी जी को ऐसे लोगों पर लगाम, उनकी कमर नहीं तोड़नी चाहिए?
देखिए, आपको बता दें कि एक इंसिडेंट हुआ कन्नौज में नवाब सिंह यादव के खिलाफ, तो उनके खिलाफ डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट मैच कर गई है उस लड़की के डीएनए से और उनकी। तो देखिए, थोड़ा सा हमारे समाज में जातिगत आधार का समाज है और अभी भी जो ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ पर अभी भी पुरानी सोच के लोग अभी भी लोग हैं, तो वो अन्य जातियों की तरफ या निम्न जातियों की तरफ अभी भी वो वैसा बराबरी का दृष्टि से नहीं देखते हैं। तो इस ये भी वजह है कि लॉ एंड ऑर्डर की समस्या हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा हो गई हैं। महिलाओं के खिलाफ, बेटियों के खिलाफ, देखिए मेरी भी बेटी है और कभी भी मैं सोचता हूँ कि जब किसी और की बेटी के साथ इस तरह की घटना होती तो कभी-कभी मैं भी अपने आप को अंदर से बड़ा अपने आप को विचलित महसूस करता हूँ। लेकिन निश्चित रूप से आप बिल्कुल विश्वास रखिए, पुलिस अपनी तत्परता से और निष्पक्षता से कार्य कर रही है। कुछ इक्का दुक्का घटनाएं हो रही हैं, कुछ मीडिया में भी वागीशा जी बहुत बढ़ा चढ़ा के पेश किया जा रहा है। घटनाएं वैसी नहीं है जैसे अभी घटना फर्रुखाबाद की घटना हुई तो बाद में जांच में पता चला कि उन्होंने खुद ही अपने आप फंदे में लगाकर उन्होंने आत्महत्या कर ली, उसमें कहीं भी कोई उनके खिलाफ छेड़खानी या कोई उस टाइप का नहीं हुआ था। तो ऐसा भी होता है, लेकिन हाँ, निश्चित रूप से अगर महिलाओं के खिलाफ, बच्चियों के खिलाफ, बेटियों के खिलाफ अपराध हो रहे हैं तो अपराधियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। पहला आपको उदाहरण देते कुलदीप सिंह सेंगर के खिलाफ भी, आज भी कुलदीप सिंह सेंगर जेल में हैं, ऐसा नहीं है कि वो निकल के बाहर आ गए हों, या हाथरस के जो भी अपराधी हैं वो अभी भी जेल में हैं, कार्रवाई हुई है, ऐसा नहीं है।
अभी अखिलेश यादव कह रहे हैं कि आईआईटी बीएचयू में एक लड़की के साथ दरिंदगी हुई और दो अपराधियों को छोड़ दिया, हार माला पहनाई गई।
देखिए ये देखिए ये तो विपक्ष अपने हिसाब से बातों को बढ़ा चढ़ा के पेश करता है। उनके खिलाफ चार्जशीट पुलिस ने तत्परता से उनको गिरफ्तार किया, चार्जशीट दाखिल की गई। चार्जशीट दाखिल करने के बाद पुलिस का काम खत्म हो जाता है, उसमें अदालत का काम हो जाता है। पुलिस ने क्या तथ्य पेश किए अदालत के सामने, या पुलिस ने किस तरीके से केस को पुटअप किया और अदालत ने उनको किस तरीके से लिया, ये भी विषय हो जाता है। हो सकता है कि जो घटना बढ़ा चढ़ा के बीएचयू की घटना मीडिया में आई है, हो सकता है वो उसका उतना स्वरूप ना हो। कभी-कभी हमने देखा है कि हम लोग समझते हैं बहुत बड़े-बड़े अपराध हो गए हैं, लेकिन उसमें संलिप्तता उन अपराधियों की नहीं होती, किसी और की होती, तो ये भी हो सकता है। लेकिन हाँ, ये ज़रूर बात है कि अगर वो अपराधी हैं, अगर उन्होंने कोई अच्छा कोई बुरा काम किया है, तो समाज में उनको प्रतिष्ठा नहीं दी जानी चाहिए। समाज में आ, में ऐसे लोगों को डिस्करेज किया जाना चाहिए।
लेकिन सर दीजिए ना उन लोगों को जवाब जो कह रहे हैं कि भगवान श्री राम का मंदिर बनाया तो आपने ज़मीनें छीन ली, गरीब लोगों की ज़मीनें छीन ली, आप बुलडोज़र मुस्लिमों पर चलाते हैं, आप मुस्लिमों की ज़मीन छीनते हैं, योगी बाबा ऐसा काम करते हैं, फेक एनकाउंटर करते हैं। दीजिए ना सर उन लोगों को जवाब जो बार बार ये कहते हैं।
नहीं, जवाब दिया जा रहा है सरकार की तरफ से और सरकार के के विभागों की तरफ से, चाहे वो पुलिस का डिपार्टमेंट हो, चाहे वो गृह का डिपार्टमेंट हो, या अन्य हमारे भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए जो मीडिया में पैनलिस्ट हैं, वो उसको प्रॉपर तरीके से जवाब देते हैं। अब चूंकि विपक्ष का काम है ऊधम मचाना, शोर मचाना, आजकल सोशल मीडिया एक्स जिसे जिसे कहते हैं ट्विटर है, उसका दौर है, तो लोग बहुत छोटी छोटी चीज़ों को बड़ा बढ़ा चढ़ा के और गलत सलत साक्ष्य पेश करके सरकार को घेरने की कोशिश करते हैं। लेकिन निश्चित रूप से जो तथ्य है वो तथ्य है, साक्ष्य है वो साक्ष्य है, और जो झूठ है वो झूठ है, वो अंत में झूठ निकल आता है।
तो तो योगी जी के आप इस बयान से बिल्कुल श्योर आपको आप एक्सेप्ट करते हैं कि वो कह रहे हैं कि अखिलेश यादव लाल टोपी पहनते हैं लेकिन काला इनके कारण है?
देखिए, योगी जी ने किस परिप्रेक्ष्य में वो बयान दिया, वो उन्होंने एक कानपुर की रैली थी उसमें उन्होंने दिया, तो ये उन्होंने अपनी जानकारी या अपने राजनीति समझ के हिसाब से उन्होंने बयान दिया है, और ज़रूर उन्होंने बयान दिया होगा तो ज़रूर उसके पीछे कहीं ना कहीं उनके पास जानकारी रही होगी, तथ्य रहे होंगे, तभी उन्होंने ये बयान दिया है।
हाथरस में कांड हुआ तो अखिलेश बाबा, राहुल बाबा, ममता दीदी कहती है योगी जी को इस्तीफा देना चाहिए। बंगाल में इतनी बड़ी दरिंदगी हुई, आज योग अखिलेश अखिलेश यादव, राहुल गांधी आज सब चुप है, आज कोई इस्तीफे की मांग नहीं कर रहा। इतनी गंदी राजनीति।
देखिए, जो भी बंगाल में घटना हुई है, उस बेचारी महिला डॉक्टर के साथ हुई है, बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण घटना हुई है। बागीशा जी, उसकी सीबीआई जांच चल रही है और आ, मुझे उम्मीद है कि सीबीआई जांच के बाद जो भी दोषी होगा या कोई एक व्यक्ति दोषी होगा या लोग जिन्होंने कहा है कि हो सकता है कि सामूहिक रूप से भी उसके साथ दुराचार हुआ हो, तो मुझे उम्मीद है कि सीबीआई की जांच में वो सब कुछ निकल के आएगा। रही बात राजनीति की, मैं वागीशा जी ये समझता हूँ कि महिलाओं के प्रति जो भी अपराध है हो रहे हैं तो सभी दलों को एक होना चाहिए। अगर किसी बेटी के खिलाफ, किसी डॉक्टर के खिलाफ, किसी लेडी एम्प्लॉय के खिलाफ कुछ हो रहा है तो सभी दलों को एक सुर में उसके खिलाफ होना चाहिए, ऐसा मैं मानता हूँ। इसमें राजनीति नहीं होनी चाहिए।
बीच में मांग उठी थी कि बंगाल में एक दिन के लिए योगी जी को भेज दिया जाए, आपको क्या लगता है अगर एक दिन के लिए योगी जी बंगाल में चले जाए और उन, उन्हें कह दिया जाए कि आपको ही फैसला लेना है, आपको क्या करना है, तो आपको क्या लगता है क्या स्थिति होगी?
नहीं, अभी योगी जी, अभी योगी जी की उत्तर प्रदेश में बहुत ज़रूरत है। अभी उत्तर प्रदेश में भी बहुत सारे काम योगी जी के नेतृत्व में किए जाने हैं, तो हम तो ये चाहेंगे कि योगी जी अभी फ़िलहाल उत्तर प्रदेश में ही रहकर उत्तर प्रदेश के वासियों की सेवा करें।
NMF news हर रोज सर्वे करवा रहा है, प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री कौन, दो हज़ार उनतीस तक प्रधानमंत्री कौन, लोग तो कह रहे हैं प्रधानमंत्री योगी ही चाहिए। आपको क्या लगता है
अभी तो अब देश का मूड है, देश की जनता का मूड है, आप लोग सर्वे करवा रहे हैं तो अब सर्वे तो सैंपल साइज़, मुझे उम्मीद है कि जितना बड़ा आपका यूट्यूब चैनल है तो सैंपल साइज़ भी उतना ही बड़ा होगा। तो जितना बड़ा यूट्यूब का आपका सैंपल साइज़ सर्वे है तो मुझे उम्मीद है कि जनता का मूड क्या है वो तो आप लोगों को भी अच्छी तरीके से पता है, और जैसा आप बता रही हैं ऐसे ही मुझे भी लगता है, मैं भी जनता के बीच में जाता हूँ।
सर? एक सवाल जो बार बार मन में उठ रहा है कि बांग्लादेश में जो अत्याचार हुआ हिंदुओं पर, मुख्यमंत्री yogi adityanath ने खुलकर बोला इस बार। जब वो स्टार्टिंग में आए थे, जब वो मुख्यमंत्री बने थे, या फिर हम ये नहीं कह सकते कि मुख्यमंत्री तब बने तभी उन्होंने हिंदुत्व पर बोला है, लड़ाई लड़ी है या अत्याचार पर लड़ा। जब वो मठ में थे, जब वो सांसद बने थे, तब भी वो खुलकर ही बोलते थे। लेकिन अभी कुछ समय से योगी जी अचानक से अत्याचार, जिन्होंने अत्याचार किया है हिंदुओं पर, वो खुलकर बोल रहे हैं और ये मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं कि बटेंगे तो कटेंगे। आपको क्या लगता है सर, ये सत्य है?
देखिए, योगी जी, योगी जी एक फायर ब्रांड नेता हैं, हमारे मुख्यमंत्री हैं, और योगी जी जिस दिन से मैंने उनको देख रहा हूँ, जिस दिन से उन्होंने राजनीति में पहला चुनाव गोरखपुर का उन्नीस सौ निन्यानवे में लड़ा था और जीता था, तब से उन, उनका एक ही स्टाइल है। और देखिए, जो अस, आ, आ, जो सही और असली नेता होता है वो कभी भी अपने स्टाइल को समय, परिस्थितियां, देशकाल के साथ चेंज नहीं करता है। योगी जी पहले भी ऐसे ही थे, उनकी सोच ऐसी थी, विचारधारा ऐसी थी, और आज भी जब आज उनको आ, मैं समझता हूँ कि आठवां वर्ष चल रहा है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के कार्य के बाद, के बाद तो वो जो उनकी विचारधारा के प्रति जो उनका समर्पण है वो अभी अभी तक चेंज नहीं हुआ, और वो उसी के प्रति वो हमेशा समर्पित रहते हैं।
आप ऐसा कर रहे हैं, लेकिन अखिलेश यादव कह रहे हैं कि हार का दर्द योगी जी झेल नहीं पा रहे हैं, इसीलिए अब उनके बयान बदल रहे हैं, इसीलिए
हार कहाँ हुई है?
कहाँ हुई है? तैंतीस सीटें तो जीते हैं ना, तैंतालीस परसेंट वोट तो मिले हैं ना, आप हार कैसे कह सकते हैं? सीटें कम हुई हैं। देखिए, बहुत सारे प्रदेशों में सीटें कम हुई हैं, हरियाणा में सीटें कम हुई हैं, राजस्थान में सीटें कम हुई हैं।
क्या कारण रहा सर?
देखिए, बहुत सारे कारण होते हैं। देखिए, राजनीतिक क्षेत्र होता है, लोकल समीकरण होते हैं, राजनीतिक समीकरण होते हैं, सामाजिक जातिगत समीकरण होते हैं, कैंडिडेट के प्रति उदासीनता भी वोटरों की होती है कभी-कभी, या विपक्षी दल कैसा कैंपेन चलाते हैं, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो हार जीत को तय करते हैं, बहुत सारे होते हैं। लेकिन हम लोगों ने सीटें जीते भी तो हैं, ऐसा नहीं है तैंतीस सीटें जीती हैं और कुछ कमियां रही हैं। मुझे उम्मीद है कि जैसा आपने उपचुनाव की बात करी और आने वाले विधानसभा के चुनाव में हम निश्चित रूप से दोबारा जीतेंगे।
सर, देश की जो स्थिति है अभी, जो बांग्लादेश में हुआ और जो देश की स्थिति, महिलाओं के लिए, अपराधों के लिए, हिंदुओं की स्थिति, योगी जी चिंतित है। निश्चित तौर पर जो उनके बयान आ रहे हैं वो चिंतित है। वो कह रहे हैं कि अगर हम एक नहीं होंगे तो देश कहाँ जाएगा, देश बर्बाद हो जाएगा, हम हम लोगों को एक होना होगा। तो आप भी मानते हैं, क्योंकि अभी अभी कुछ दिन पहले रेल जिहाद देखने को मिला, छोटे छोटे बच्चे रेल की पटरी हटा रहे हैं।
देखिए, बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, घटनाएं हो रही हैं, लेकिन हम सब लोगों को, हम लोग सब लोग ये समझते हैं कि सब काम सरकार करेगी और सब काम पुलिस करेगी या सब काम नेता कर लेंगे।
ये
ऐसा नहीं है, आम जनता को भी इसके प्रति जागरूक होना चाहिए। अगर कोई घटना ऐसी हो रही है, देखिए, अपराध समाज से पनपता है, तो समाज का प्रबुद्ध वर्ग अगर जागरूक नहीं होगा उन अपराधों के प्रति तो पुलिस क्या काम कर लेगी? पुलिस हर जगह, हर गली, हर मोहल्ले पे तो पुलिस खड़ी नहीं रहेगी या उसको अपराधों को रोक नहीं पाएगी। या कोई भी घटना रेल की हो रही है या रेल की पटरियों पर कुछ हो रहा है, तो इसमें स्वयं जनता को भी जागरूक रहना चाहिए कि भाई रेल है, हमारी देश की लाइफ लाइन है, अगर उसको कोई रोकने का प्रयास करता है या उसको कोई डैमेज करने का प्रयास करता है तो उसको जनता को भी जागरूक रहना चाहिए। मैं समझता हूँ कि सारी जिम्मेवारी नेताओं पर नहीं छोड़ देनी चाहिए।
सर, भ्रष्टाचार के खिलाफ आपने मुहिम चलाई, फार्म हाउस घोटाला हो गया, ग्रुप हाउसिंग घोटाला हो गया, निजी कंपनियों को ज़मीन आवंटन का, एनआरएचएम घोटाला, यादव सिंह मामला, आपने इतने घोटालों को उजागर किया है। मुख्यमंत्री yogi adityanath ने आपको इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी है, क्या कोई नया ऑपरेशन लेने वाले, कोई नया घोटाला उजागर होगा
नहीं, अब देखिए, हमारी सरकार में तो कोई घोटाला होता नहीं है, ठीक है।
किसी और का?
देखिए क्या होता है, मैं आपको बताऊं। देखिए, जब से जब से जब से पिछली सरकारें, जब सपा और बसपा की सरकार थी तो बहुत घोटाले हुए थे।
आपने पूर्व मंत्री
मैंने आपको बताया कि मेरे ही संस्थान, जिस संस्थान का मैं अध्यक्ष हूँ, उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद का, वहीं 25 लोग का रिक्रूटमेंट ही गलत हो गया था। सरकारी नौकरी पाके लाखों रुपए की सैलरी मिलती थी उनको, तो मैंने निकाला। देखिए, जहाँ भी आप रहिए तो आप अपने विचार के प्रति और आप अपने जो एडमिनिस्ट्रेटिव कैपेबिलिटीज़ हैं, अगर आप सरकार में कोई दायित्व लिए हैं तो वो आपको ज़रूर दर्शानी चाहिए। हर चीज़ का राजनीतिकरण नहीं होना चाहिए। जिस संस्थान के आप अध्यक्ष हैं या जो भी आपको दायित्व मिला हुआ उसके प्रति भी आपकी जिम्मेवारी और उत्तरदायित्व रहता है। योगी जी ने मुझे जो जिम्मेवारी दी है वो संस्थान पिछले कई वर्षों से बहुत ख़राब स्थिति में था।
पुराने जितने भी अधिकारी थे या जितने अध्यक्ष थे उन्होंने उसको बिल्कुल जीर्ण शीर्ण बर्बाद करने की स्थिति में कर दिया। लेकिन आज मुझे छठा साल चल रहा है। मैंने बागीचा जी, मैं आपको बड़े गर्व के साथ कह सकता हूँ कि आज संस्थान सुचारू रूप से चल रहा है। जो संस्थान कृषि क्षेत्र के विकास के लिए, उसके डेवलपमेंट के लिए, रिसर्च के लिए बनाया गया था, वो संस्थान एक्चुअल में आज की डेट में काम कर रहा है। तो ये सब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे उस संस्थान को चलाना चाहते हैं।
योगी जी की छवि है कि काम करने वालों को ही मैं पसंद कर लूँगा, मुझे देख दिखावा, जो दिखावा करते हैं वैसे लोग उन्हें पसंद नहीं आते। तो सर क्या लगता है कि उत्तर प्रदेश पहला जैसे था, अब जैसा है, और आने वाले समय में यदि मुख्यमंत्री yogi adityanath रहे तो यूपी को कहाँ तक ले जाएंगे?
नहीं, यूपी तो बिल्कुल आज तो अगर आप बहुत सारे पैरामीटर्स में यूपी को देखेंगे तो आज नंबर वन है। एज ऑफ डूइंग बिजनेस में यूपी नंबर वन है। सबसे ज़्यादा सड़कों का निर्माण यूपी में हो रहा है, सबसे ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे यूपी में हैं, सबसे ज़्यादा एयरपोर्ट का निर्माण यूपी में हो रहा है। लॉ एंड ऑर्डर के क्षेत्र में अभी आपने देखा होगा रिक्रूटमेंट हुआ है, तिरसठ हज़ार लोगों का का एग्जामिनेशन कल हुआ है। योगी जी ने आज मुरादाबाद में घोषणा की है कि आज मुरादाबाद में घोषणा की है एक लाख लोगों का और रिक्रूटमेंट होगा, तो लॉ एंड ऑर्डर में भी आज के देश में अव्वल है। और आपने तो खुद ही बताया कि मूड और सर्वे में हम आपका संस्थान करवा रहा है और उसमें योगी जी नंबर बना रहे हैं, तो आप मेरी ही बात या अपनी बात का जवाब आप आपके इन सर्विस में छुपा हुआ है।
आ, सर्वे किया हमने तो लोगों ने सर्वे में योगी जी को नंबर वन बनाया, प्रधानमंत्री बनाया, लेकिन सारे क्षेत्रों में विकास के बाद अखिलेश यादव कह रहे हैं कि जिसको विदेश नीति का वी भी नहीं पता वो विदेश नीति की बात कर रहे हैं। अरे विदेश नीति की बात मोदी और अमित शाह करें तो समझ में आता है, योगी जी क्यों कर रहे हैं?
देखिए, ये राजनीतिक बयानबाजी है और मैं अखिलेश जी के इस बयान पर और या दूसरे जो नेता योगी जी के खिलाफ जो बयान देते हैं, मैं उस पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता हूँ। योगी जी ने जो कहना था बिल्कुल स्पष्ट रूप से उन्होंने सबको बता दिया है। सार्वजनिक मंचों से वो बोलते हैं, ताल ठोंक के कहते हैं, और कहीं भी आप मिलेंगे, आप और जैसे हम मिलते हैं बात करते हैं, तो मैं भी कभी मुझे मौका मिलता है योगी जी से बात करने का, तो उनसे बातचीत करने के दौरान भी ये पता चल जाता है कि वो जो भी बोलते हैं वो डंके की चोट पर बोलते हैं और सत्य बोलते हैं।
तो क्या उनके भगवा चोले से दिक्कत है अखिलेश यादव को?
होगी, हो सकता है, तभी तो वो ऐसा बोल रहे हैं।
सर आखिरी सवाल, उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री yogi adityanath के रहते हुए आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि उत्तर प्रदेश में क्या अभी और बाकी है?
देखिए, उत्तर प्रदेश में अभी उत्तर प्रदेश को बहुत आगे जाना है। अभी उत्तर प्रदेश में बहुत सारी चीज़ें हैं जो पिछले कई वर्षों से पिछड़ी हुई पड़ी थी। उद्योगों का विकास जिस तरीके से होना चाहिए था उत्तर प्रदेश में नहीं हुआ। पिछली कुछ सरकारों में जो उद्योग छोटे मोटे लगे भी थे, यहाँ आपने देखा होगा होंडा सीएल की फैक्ट्री थी, यहाँ पर दाइबो की फैक्ट्री थी, यहाँ पर यामाहा की फैक्ट्री थी, सारी धीमे धीमे यहाँ से चली गई। औद्योगिक विकास जिस तरीके से उत्तर प्रदेश का होना चाहिए, एनसीआर में एक हरियाणा है भैया, हरियाणा औद्योगिक विकास की दृष्टि से उत्तर प्रदेश से कहीं ज़्यादा आगे है। तो उत्तर प्रदेश दूसरा कृषि क्षेत्र है जिसका मैं संस्थान का अध्यक्ष हूँ। कृषि के क्षेत्र में भी उत्तर प्रदेश बहुत आगे जा सकता है। उस उस कृषि क्षेत्र को उस तरीके से, किसानों को, कृषि क्षेत्र को उस तरीके से विकसित नहीं किया गया जिस तरीके से किया जाना चाहिए था। ये दो चीज़ें हैं। तीसरी चीज़ है, योगी जी की तरफ से एक ये और है कि योगी जी जिस गति से उत्तर प्रदेश का विकास चाहते हैं उसी गति से अधिकारियों को भी उनके विजन के साथ मैच करना चाहिए। दुर्भाग्य वागीशा जी ये है कि अभी भी अधिकारी अभी भी पुराने माइंडसेट के साथ काम कर रहे हैं।
हम्म।
उन अधिकारियों को भी माइंडसेट चेंज करना पड़ेगा। मुझे उम्मीद है कि जो नए अधिकारी आ रहे हैं, प्रशासनिक क्षेत्र में आ रहे हैं, वो योगी जी के विजन को, योगी जी की स्पीड को और योगी जी की भावनाओं को समझ के काम करेंगे। अगर अधिकारी, राजनीतिक नेता, जैसे हम जैसे नेता, एमपी, एमएलए योगी जी के विजन के साथ मैच करके काम करेंगे और साथ में जनता का भी समर्थन मिलेगा, तो मुझे उम्मीद है कि उत्तर प्रदेश जिस स्पीड से आज की डेट में बढ़ रहा है या कहीं कमियां रह गई हैं, वो सारी कमियां बहुत जल्दी दूर हो जाएंगी।
चूंकि हम बात कर रहे हैं तो क्या लगता है कि जो अपराध हो रहे हैं, सीधे एनकाउंटर के आदेश योगी जी ने दिए हैं, सीधे बुलडोजर चलाने के आदेश दिए, तो क्या योगी जी की स्पीड से अधिकारी भी काम कर रहे हैं?
बिल्कुल करना पड़ेगा। जो अधिकारी काम करेगा उसको मौका मिलेगा, जो अधिकारी काम नहीं करेगा उसको मार्जिनलाइज कर दिया जाएगा। निश्चित रूप से जो भी योगी जी के साथ के अधिकारी जितने भी हैं, जो भी मैं सचिवालय में देखता हूँ या जिलों के स्तर पर जो भी प्रशासनिक अधिकारी हैं, चाहे वो डीएम है, चाहे वो एसएसपी है, चाहे वो कमिश्नर हैं, वो सभी योगी जी के विजन के साथ, योगी जी की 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 स्पीड के साथ सभी लोग अलाइंड हैं। तभी इतनी तेजी से उत्तर प्रदेश में परिवर्तन आ रहा है, नहीं तो इतनी इतना परिवर्तन जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है, इतना परिवर्तन संभव नहीं था।
चूंकि आप बहादुर सैनिक रहे हैं, पूर्व सैनिक रहे हैं, मन में ये सवाल है कि अग्निवीर योजना का आप समर्थन करते हैं, मुझे मुझे समझाइए सर, क्यों विरोध कर रहे हैं लोग?
देखिए, इसमें भी राजनीतिकरण है। देखिए, अग्निवीर योजना जो भारतीय सेना जो पहले हुआ करती थी, आज से सेकेंड वर्ल्ड वॉर और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के समय में, क्योंकि भारतीय सेना का इतिहास तो ढाई सौ वर्ष पुराना है, और जो उस समय की लड़ाई होती थी और आज की लड़ाई है, उसकी लड़ाई में ज़मीन आसमान का वागीशा जी फर्क है। आप ये रशिया जैसी महाशक्ति और यूक्रेन जैसा छोटा देश, जब दो वर्ष पूर्व फरवरी में जब रशिया ने यूक्रेन पर युद्ध किया था तो हम समझते थे कि ये तीन दिन में युद्ध खत्म हो जाएगा, लेकिन आज कितना हो गया, दो साल से भी ज़्यादा हो गया, ढाई साल ढाई वर्ष पूरे हो गए और अभी भी रशिया और यूक्रेन का युद्ध खत्म नहीं हो पाया है। युद्ध आज के क्षेत्र में टेक्निकल हो गया है, ड्रोन से लड़ाई होती है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से लड़ाई होती है, छोटे छोटे नए नए तरीके के इक्विपमेंट्स हो गए हैं, इम्प्रोवाइज इक्विपमेंट्स हो गए हैं। उसको समझने के लिए पुराने ज़माने का राइफल और एलएमजी और तोप और गोले से लड़ाई नहीं होती। आज के समय में लड़ाई वागीशा जी टेक्नोलॉजी से होती है। और टेक्नोलॉजी क्या होती है? टेक्नोलॉजी इतनी तेज़ी से चेंज होती है।
आईफोन की बात कर रहा हूँ, आज आईफोन 16 की बात चलने लगी है कि मार्केट में लॉन्च होगा, और मैंने जो आईफोन खरीदा था आईफोन 14 पिछले वर्ष खरीदा था, उसके तुरंत बाद आईफोन 15 आ गया। तो ये जो वर्जन चेंज हो रहा है, टेक्नोलॉजी चेंज हो रही है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का वागीशा जी बहुत ज़्यादा आजकल युद्ध में इस्तेमाल होने लगा है। उस युद्ध के लिए ट्रेंड हमें अगर कोई सैनिक चाहिए तो पुराने तरीके से वो सैनिक ट्रेंड नहीं हो सकता, वो तो नई तरीके से, नई टेक्नोलॉजी के हिसाब से हमें सैनिकों को ट्रेन करना पड़ेगा। उस योजना में अग्निवीर योजना उसको दिमाग में रख के लाई गई है। फ्यूचरिस्टिक वारफेयर को दिमाग में रखने, ट्रेडिशनल वॉरफेयर नहीं, फ्यूचरिस्टिक वॉरफेयर को दिमाग में रखे अग्निवीर योजना लाई गई है, जिसको जिसको मोदी जी जिस भावना के साथ लाए गए हैं, दुर्भाग्य की बात है, विपक्ष उसको नहीं समझ पा रहा, उसका राजनीतिकरण कर रहा है और राजनीतिक फायदा उठाने का प्रयास कर रहा है।
इसीलिए हम कहते हैं ना कि धर्म में, समाज में, युवाओं को लेकर, महिलाओं को लेकर राजनीति नहीं होनी चाहिए। यदि देश के लिए काम करना है तो सबको साथ में मिलकर करना चाहिए। अभी अभी आपने कहा कि जो करेगा वो आगे बढ़ेगा। आप दो बार से योगी जी की सरकार में मंत्री हैं सर, ऐसी वो कौन सी बात है जो आपकी योगी जी को अच्छी लगी और आप उनके इतने करीब हैं?
नहीं, योगी जी बिल्कुल स्पष्टवादी आदमी है। योगी जी काम करने वाले की तरफ उनका फोकस रहता है। मैं काम करने का प्रयास करता हूँ, जैसा उनका काम, जैसा उनका आदेश होता है, जो उनकी भावनाएं होती हैं, उस भावना को मैं समझकर उनकी भावनाओं के अनुरूप आने का प्रयास करता हूँ और मुझे उम्मीद है कि मैं उनकी उनकी अपेक्षाओं पर हमेशा खरा उतरा हूँ।
आपने बहुत अच्छी बात बोली कि अगर उनके विजन के हिसाब से, उनकी स्पीड के हिसाब से हम काम करेंगे तो निश्चित तौर पर उत्तर प्रदेश नंबर वन होगा।
जी,
तो आने वाले समय में सर ऐसे कौन से विजन है जो आपके दिमाग में आप योगी जी तक रखना चाहते हैं जिससे आपके क्षेत्र में कृषि कृषि के क्षेत्र में बढ़ावा मिले?
ये बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा। चलिए, आपने पूरा पॉडकास्ट पॉलिटिकल निकाल दिया। मैं तो सोच रहा था कि आप इस प्रश्न को पहले सबसे पहले पूछेंगे, वो आपने बिल्कुल चलते चलते आपने प्रश्न पूछा।
नहीं।
देखिए, उत्तर प्रदेश कृषि की दृष्टि से देश का सबसे बड़ा राज्य है। सबसे ज़्यादा खेतीहर भूमि भी उत्तर प्रदेश में, सबसे ज़्यादा किसान भी उत्तर प्रदेश में है। और उत्तर प्रदेश नदियों का प्रदेश है, यहाँ गंगा है, यमुना है, गोमती है, घाघरा है, शारदा है। सबसे ज़्यादा वाटर रिसोर्सेज भी उत्तर प्रदेश में पाया जाता है। और बागीशा जी, सबसे ज़्यादा देश की उपजाऊ भूमि भी उत्तर प्रदेश में है। उत्तर प्रदेश एक तरीके से पूरे विश्व को खाद्यान्न का उत्पादन या विश्व का पेट भर सकता है। और अन्नदाता किसान ने बहुत मेहनत करके आज उत्तर प्रदेश मैं आज ही आंकड़े देख रहा था कि गेहूं के उत्पादन में, चावल के उत्पादन में, सब्जियों के उत्पादन में, फलों के उत्पादन में, आम के उत्पादन में सर्वप्रथम है। वो क्या है, किसानों की की मेहनत का ही तो परिणाम है कि आज उत्तर प्रदेश सभी चीज़ों में सर्वप्रथम है। लेकिन दुर्भाग्य की बात यह है कि अन्नदाता किसान को उचित मूल्य नहीं मिल पाता है। मैं अभी आपसे पॉडकास्ट से पहले आपसे बात कर रहा था तो मैंने क्या कहा कि बहुत अच्छे किसान बहुत अच्छा उत्पाद पैदा करते हैं, लेकिन उनको उनकी उत्पाद का मूल्य पैदा नहीं, उनको नहीं मिलता है।
बिल्कुल बिल्कुल,
आ, बहुत अच्छी सब्जियां उगाते हैं, नेचुरल फार्मिंग करते हैं, ऑर्गेनिक जैविक खेती, ऑर्गेनिक फार्मिंग्स करते हैं, लेकिन उनको
क्योंकि आपने बहुत करीब से जाके उनकी जिंदगी को देखा है।
ज़िंदगी को देखा है। वागीशा जी, अच्छे कंज्यूमर भी हैं, अच्छे प्रोड्यूसर भी हैं। अन्नदाता किसान प्रोड्यूस करता है, अच्छे कंज्यूमर आप जैसे हम जैसे, जिनको अच्छा खाना चाहिए, अच्छा दूध चाहिए, अच्छा फल चाहिए, अच्छी सब्जियां चाहिए, जो सब्जियां केमिकल से और पेस्टिसाइड से से इन्फेक्टेड ना हो, ये चाहिए कि नहीं चाहिए? तो उस चीज़ों के बीच में बड़ा गैप है, अच्छे प्रोड्यूसर और अच्छे कंज्यूमर, आप जैसे हम जैसे कंज्यूमर, किसान अच्छा प्रोड्यूसर, उन दोनों के बीच में कोई भी प्लेटफॉर्म नहीं है। बीच में बिचौलिए हैं। किसान की दस रुपए की सब्जी बिचौलिया सत्तर रुपए कमा के अस्सी रुपए की आपको हमको देता है और किसान को सिर्फ दस रुपए ही मिलते हैं। ये काम अभी पूरी तरीके से उत्तर प्रदेश में नहीं हो पाया है। और इस गैप को, जो दस रुपए की सब्जी आप सौ रुपए में खरीद रहे हैं और नब्बे रुपए बीच में बिचौली ले रहे हैं, ये जो गैप है ना वो टेक्नोलॉजी से भर सकता है। तो मैं समझता हूं कि टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में अभी कृषि क्षेत्र में बहुत सारा काम होना है जो अभी नहीं हो पाया है। मुझे उम्मीद है कि आने वाले समय में सरकार धीमे धीमे प्राथमिकताएं हो रही हैं। मैंने भी हाईटेक एग्रीकल्चर पर काफ़ी सारे प्रोग्राम्स किए हैं, कार्य मैं विशेषज्ञों को बुलाया है, लेकिन धीमे धीमे मुझे लगता है कि धीमे धीमे और जागरूकता बढ़ेगी, लोग अच्छे खाने की तरफ बढ़ेंगे। कोरोना के बाद से आपने देखा होगा, कोविड के बाद से लोग अच्छा खाने पीने की तरफ जाने लग गए हैं।
बिल्कुल।
तो मुझे उम्मीद है कि अच्छा जो उपभोक्ता है, जिसे कंज्यूमर कहते हैं, वो अच्छे किसान को जरूर पकड़ लेगा और दोनों सीधा डायरेक्ट आपस में।
तो आप योगी जी तक जाएंगे, ये गैप कैसे खत्म करेंगे सर?
ये इस गैप के लिए योगी जी चिंतित हैं। देखिए, ये पुराना सिस्टम है, मंडियों का सिस्टम पुराना है, ट्रेडिशनल सिस्टम पुराना है, गल्ला सिस्टम पुराना है।
हम्म।
इसको धीमे धीमे जो ये सिस्टम है इसको दूर करने में अभी समय लगेगा।
तो आपको भरोसा है?
हंड्रेड परसेंट भरोसा है। हम लोग इसीलिए काम कर रहे हैं और हम लोगों को जिम्मेवारी भी इसीलिए मिली हुई है।
जाते जाते सर एक संदेश देश के युवाओं के लिए, जो हालात देश में है, हमें कैसे निपटना है महिलाओं के अपराधों को लेकर उत्तर प्रदेश में और पूरे देश में। अभी एक दो जाते जाते एक लाइन सर, मैं दो दिन पहले एक संत साधु से बात करी थी, वो कह रहे थे कि थोड़ी सी देरी हो रही है, योगी जी की ज़रूरत लोगों को है लेकिन हम लेट हो रहे हैं।
देखिए, मैं तो देखिए बड़ा अच्छा प्रश्न आपने एक और पूछा, युवाओं के लिए क्या संदेश है। देखिए, ये युवा, ये देश युवाओं का देश है। आज भी उत्तर प्रदेश में जो दो तिहाई आबादी युवाओं की जो चालीस वर्ष से कम युवा है और ये प्रोडक्टिव युवा है। मैं युवाओं से आवाहन करूंगा कि वो ज़्यादा सरकारी नौकरियों की तरफ ना भागें, क्योंकि हमारे दिमाग में पता नहीं क्यों सरकारी नौकरियों के प्रति, चूंकि अंग्रेजी अंग्रेज लोग रहे हैं, अंग्रेज लोगों का एक तरीका था, सरकारी तरीके से वो चलाते थे सरकार के, उस समय सरकारी कर्मचारियों को बड़ी पावर हुआ करती थी। तो आज भी वो एक स्टिग्मा लोगों के दिमाग में बागीशाही चलता चला आ रहा है कि सरकारी नौकरी करनी है और सरकारी नौकरी को प्रतिष्ठित समझते हैं, और इसी वजह से युवा उसके सामने स्वरोजगार, उसके सामने एग्रीकल्चर, उसके सामने बिजनेस, उसके सामने बहुत भी प्राइवेट सेक्टर के बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हो सकती हैं, उसकी तरफ ध्यान ना लगाकर युवा सरकारी नौकरी की तरफ ध्यान लगाता है। मैंने तीन सरकारी नौकरियां की, तीनों सरकारी नौकरियां छोड़ दी मैंने। मैंने प्राइवेट सेक्टर में भी नौकरियां की, मैंने बिजनेस भी किया, मुझे तो कभी कोई दिक्कत नहीं हुई, क्योंकि मेरा सरकारी नौकरी की तरफ मेरा कभी आह्वान, मेरा ध्यान ही नहीं था। मैं तो क्लास वन गजेटेड पोस्ट सरकारी नौकरियों में रहा हूँ, भारतीय सेना में रहा, सेंट्रल एक्साइज एंड कस्टम्स में रहा। मुझे तो कभी भी सरकारी नौकरियों के प्रति कोई मोह ही नहीं था, लोभ ही नहीं था, जबकि मेरी दिल्ली में पोस्टिंग्स थी। मेरा युवाओं से आह्वान है कि सरकारी नौकरियों की तरफ कतई ना जाएं। सरकारी नौकरी अगर उनके दिमाग में है, अप्लाई करें, लेकिन सरकारी नौकरी के साथ साथ बहुत सारी केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार की स्वरोजगार योजनाएं हैं, जनधन योजना है, स्टार्टअप योजना है, स्टैंडअप योजना है, स्किल डेवलपमेंट्स के पोस्ट हैं, वो अपने आप करें। और अपने आप को प्रधानमंत्री जी क्या कहते हैं कि रोजगार देने वाले बनिए, रोजगार लेने वाले नहीं बनिए, तो क्यों नहीं लोगों को, मैं युवाओं से ये आह्वान करूंगा, अपनी कैपेबिलिटीज़ पर भरोसा रखें और दिमाग में जो ये सरकारी नौकरियों का भूत जो अभी चल गया है इससे जरूर निकालें और अपने आप को उसी चीज़ के लिए, नई आने वाली चुनौतियों के लिए अपने आप को तैयार रखें।
बिल्कुल सही कहा सर, युवाओं के लिए आपने बात कही है, बेटियों की हमने बात कही है, तो मुझे लगता है कि बार बार अगर ये कहा जा रहा है कि हिंदू खतरे में, हिंदू खतरे में, तो क्यों ना हम हमारी बेटियों को, हमारे बच्चों को ऐसी बचपन से शिक्षा दें, उनको हमारी संस्कृति पता, पता होनी चाहिए। मुझे लगता है कि ज़्यादातर बच्चों को हमारी संस्कृति नहीं पता है।
देखिए, बेटियों को नहीं, बेटियों से ज़्यादा बेटों को संस्कृति पता होनी चाहिए। ये सारे अपराध अगर बेटों के दिमाग में अगर नैतिक शिक्षा और जो बुजुर्गों की शिक्षा अगर ढंग से समझाई जाए तो मैं समझता हूँ कि अपराध अपने आप कम हो जाएगा। दुर्भाग्य है कि इधर सोशल मीडिया पर कोई कंट्रोल नहीं है। हर तरीके का कंटेंट सोशल मीडिया पर फ्लोट होता रहता है और हर तरीके का कंटेंट को वायरल किया जा सकता है। इस पर भी थोड़ी सी रोक होनी चाहिए और इस पर रोक समाज की तरफ से होनी चाहिए कि हम लोगों की भी जिम्मेवारी बनती है कि अगर कोई इस टाइप का कंटेंट आए तो उसका विरोध करें। व्हाट्सएप ग्रुप में बहुत सारे गंदे गंदे मैसेजेस आते हैं, हम उनका विरोध नहीं करते हैं। मैं आपको वागीशा जी बता दूं, अगर कोई इस टाइप का कंटेंट अगर कोई किसी ग्रुप में डालने का प्रयास करता है, मैं उसका विरोध करता हूँ, और अगर उस विरोध के बावजूद भी अगर कोई नहीं मानता तो मैं उस ग्रुप को छोड़ देता हूँ विरोध के स्वरूप। तो मैं मानता हूँ कि लड़कियों को नहीं, लड़कों को ज़्यादा जिम्मेवारी है।
बिल्कुल सही कहा। तो मुझे लगता है बच्चों को ऐसी शिक्षा संस्कार बचपन से ही देने चाहिए। बहुत प्रखरता से सर आपने अपनी बात रखी और निश्चित तौर पर जो आपने कहा है कि एक आपका बड़ा विजन है गैप को खत्म करना, प्रोड्यूसर और कंज्यूमर, जिस क्षेत्र में आप काम कर रहे हैं कृषि अनुसंधान केंद्र में, तो निश्चित तौर पर मुख्यमंत्री yogi adityanath किसानों को लेकर चिंतित है और कैप्टन विकास गुप्ता जी यदि हमारे साथ हैं और वो भ्रष्टाचार की मुहिम छेड़ी तो निश्चित तौर पर उन्होंने किसानों की जिंदगी को करीब से देखा है। साथ ही साथ उन्होंने एक और बात कही है कि सौ प्रतिशत हम अयोध्या की सीटें जीतेंगे।
हंड्रेड परसेंट यस।
और उत्तर प्रदेश को हम नंबर वन बनाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका NMF news से जुड़ने के लिए। आपने प्रखरता से अपनी बातें रखी है, चाहे युवाओं को लेकर हो, महिलाओं को लेकर हो, या फिर उत्तर प्रदेश और देश को लेकर। बहुत बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद, धन्यवाद वागीशा जी, आपने मुझे बुलाया, आभार आपका।